नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel info academy पर। और हम लगातार जो कर्मचारी जो केंद्र सरकार के कर्मचारी हैं, उनके transfer से संबंधित जितने भी नियमावली हैं, केंद्र सरकार के कर्मचारी हैं, चाहे वो डिफेंस सिविलियन स्टाफ हैं, सभी के लिए जो transfer से संबंधित जितनी भी नियमावली हैं, वो अपने चैनल पर वीडियो के माध्यम से प्रस्तुत कर रहे हैं। आज एक नया वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे जो पति एवं पत्नी एक ही स्टेशन पर तैनाती कैसे करवा सकते हैं, यानी हस्बैंड वाइफ सेम स्टेशन पर posting कैसे करवा सकते हैं, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ हैं या डिफेंस सिविलियन एम्प्लॉयज़ हैं। उसके लिए भारत सरकार के कार्मिक लोक शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय द्वारा दिनांक तीस सितंबर 2009 को एक डिटेल गाइडलाइन गाइडलाइन जारी की थी, जो कि आपकी वीडियो स्क्रीन पर भी है। इसमें बताते हैं आपको क्या क्या नियम रहेंगे, आप transfer और posting के लिए आपके क्या क्या नियम रहेंगे, जो हस्बैंड और वाइफ दोनों ही सरकारी सेवा में, केंद्र की सेवा में या राज्य, एक हस्बैंड या वाइफ में से कोई या स्टेट गवर्नमेंट में काम करता है, किसी भी स्टेट गवर्नमेंट में काम करता है और सेंट्रल गवर्नमेंट में काम करता है, तो भी वो एक स्टेशन पर कैसे posting करवा सकते हैं। इसके लिए एक डिटेल गाइडलाइन है, ये आपको एक सुना बताते हैं इसमें क्या क्या बताया गया है। ये कार्य कार्यालय ज्ञापन है तीस सितंबर 2009 का। इसके माध्यम से बताया गया है कि पति एवं पत्नी एक ही स्टेशन पर तैनाती कैसे करवा सकते हैं। जीवन के सभी क्षेत्रों में महिलाओं की स्थिति में सुधार को महत्व दिए जाने के मद्देनज़र एवं उन्हें सामान्य जीवन जीने में सक्षम बनाने के लिए एवं बच्चों की शिक्षा एवं कल्याण को सुनिश्चित करने के लिए पति एवं पत्नी को सर, जो सरकारी सेवा में है कि एक ही स्टेशन पर तैनाती के लिए कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग के कार्यालय ज्ञापन दिनांक तीन चार उन्नीस सौ छियासी एवं बारह छः दो हज़ार चार द्वारा दिशा निर्देश दिए गए थे और इस विभाग ने तेईस आठ दो हज़ार चार को उपयुक्त दिशा निर्देश निर्देशों के अक्षरश पालन के लिए सभी मंत्रालयों और विभागों को अनुदेश जारी कर रखे हैं। उनकी कंटिन्यूशन में ही यह 2009 का कार्यालय ज्ञापन आया था। इसमें बताया, डिटेल बताया गया है। केंद्र सरकार की नौकरियों में महिलाओं का प्रतिनिधित्व बढ़ाने के लिए प्रयास करने की आवश्यकता के संदर्भ में इन दिशा निर्देशों की यह देखने के लिए समीक्षा की गई, क्या इन अनुदेशों का अनिवार्य बनाया जा सकता है। यह निर्णय लिया गया है कि जब पति पत्नी दोनों केंद्र सरकार में हों हों या एक ही विभाग में कार्यरत हों एवं यदि पद उपलब्ध हो तो उन्हें अनिवार्यता उसी स्टेशन पर तैनात किया जाए। कार्यालय ज्ञापन तीन चार छियासी के पैरा तीन फोर एवं सिक्स के उपबंधों को भी सुदृढ़ बनाना आवश्यक है, क्योंकि यह हमेशा यह ज़रूरी नहीं है कि लंबी सेवा वाले वाली जीवन साथी को सेवा में पर्याप्त पदों एवं किसी भी विभाग द्वारा नज़दीकी स्टेशन पर तैनाती अनिवार्य कर दी जाए। छठे केंद्रीय वेतन आयोग के आधार पर सरकारी सेवकों को पहले से ही बालाचार्य अवकाश के लिए अनुमति दी गई थी, जो बच्चे 18 वर्ष तक होने तक देय है। इसी प्रकार कार्यालय ज्ञापन बारह छः उन्नीस सौ सतानवे के उपबंधों में संशोधन किया गया है। अब सांकेतिक दिशा निर्देश निम्नलिखित होंगे। जहां जीवन साथी उसी अखिल भारतीय सेवा अथवा आईएएस, आईपीएस एवं भारतीय वन्य सेवा समूह क में से किन्हीं दो सेवाओं से संबंधित हों तो उन्हें सेवा के सदस्य के अनुरोध पर सेवा सदस्य को इस प्रक्रिया के अंतर्गत उन्हें गृह संवर्ग में तैनात करने के अधीन एक जीवन साथी को उसके अपने संवर्ग से दूसरे जीवन साथी के संवर्ग में स्थानांतरण द्वारा जीवन साथी का स्थानांतरण किया जा सकता है। संवर्ग में तैनाती निस्संदेह राज्य सरकार के क्षेत्राधिकार में आती है। जब एक जीवन साथी अखिल भारतीय सेवा में से किसी एक से एवं दूसरे जीवन साथी किसी अन्य सेवा में संबंधित हो तो केंद्रीय सेवा में संवर्ग नियंत्रण प्राधिकारी उस अधिकारी को उस स्टेशन में तैनात कर सकते हैं। यदि उस स्टेशन पर कोई पद न हो तो उस राज्य में तैनात कर सकते हैं जहां अखिल भारतीय सेवा से संबंधित दूसरा जीवन साथी तैनात हो। जहां जीवन साथी समान केंद्रीय सेवा में संबंधित हो वहां संवर्ग नियंत्रण प्राधिकारी जीवन साथी को उसी स्टेशन पर तैनात कर सकते हैं। जहां जीवन साथी हस्बैंड या वाइफ में से किसी एक केंद्रीय सेवा से संबंध रखता हो, दूसरा जीवन साथी अन्य केंद्रीय सेवा से संबंध रखता हो तो उस स्थिति में एक स्टेशन पर लंबी सेवा वाला जीवन साथी अपने समुचित संवर्ग नियंत्रण प्राधिकारी को आवेदन दे सकता है और उक्त प्राधिकारी उक्त अधिकारी को उस स्टेशन पर तैनात कर सकता है। यदि उस स्टेशन पर पद नहीं है तो नज़दीकी स्टेशन पर जहां पद विद्यमान है तैनात कर सकता है। ऐसे मामले में जब वह प्राधिकारी अनुरोध पर विचार करने के पश्चात रिक्त पद की अनुपलब्धता के आधार पर अनुरोध को स्वीकार करने की स्थिति में ना हो, कम सेवा वाले जीवन साथी तदनुसार समुचित संवर्ग प्राधिकारी को आवेदन कर सकता है एवं वो प्राधिकारी उक्त अधिकारी को उस स्टेशन पर तैनाती के अनुरोध पर विचार करेगा। यदि उस स्टेशन पर कोई पद न हो तो नज़दीकी स्टेशन जहां पर पद हो वहां तैनात कर सकता है। अब अगला जो कारण बताया गया है, जहां जीवन साथी अखिल भारतीय सेवा एवं अन्य जीवन साथी सार्वजनिक सेवा के उपक्रम से संबंधित हो, उस स्थिति में सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम के अंतर्गत कार्यरत जीवन साथी सक्षम प्राधिकारी को आवेदन कर सकता है एवं उक्त प्राधिकारी उस अधिकारी को उस स्टेशन पर तैनात कर सकता है या यदि पीएसयू में उस स्टेशन पर कोई पद न हो तो उस राज्य में तैनात कर सकता है जहां दूसरा साथी तैनात हो।
अगला नियम इस क्या कार्यालय ज्ञापन के तहत बताया गया है कि जहाँ एक जीवन साथी केंद्रीय सेवा और दूसरा पीएसयू से संबंधित हो, उस स्थिति में पीएसयू के अंतर्गत कार्य जीवन साथी, कार्यरत जीवन साथी सक्षम प्राधिकारी को आवेदन दे सकता है। उस उक्त प्राधिकारी, उक्त अधिकारी को उस स्टेशन पर तैनात कर सकता है या यदि उस स्टेशन पर पीएसयू के अंतर्गत कोई पद न हो तो दूसरा जीवन साथी तैनात है उस स्टेशन के नज़दीक उसे तैनात कर सकता है। यदि पीएसयू में उक्त स्टेशन पर पद न होने के कारण इस अनुदेय की अनुमति नहीं दी जा सकती तो केंद्रीय सेवा में संबंधित जीवन साथी समुचित नियंत्रण प्राधिकारी को आवेदन कर सकता है। उक्त प्राधिकारी उस अधिकारी को उस स्टेशन पर तैनात कर सकता है। यदि उस स्टेशन पर कोई पद न हो तो उस स्टेशन के नज़दीक उस स्टेशन पर तैनात कर सकता है जहां पीएसयू में नियुक्त जीवन साथी तैनात है। अगली जो पोजीशन बताई गई है, जहां जीवन साथी एक केंद्रीय सरकार के अंतर कार्यरत हो और दूसरा जीवन साथी राज्य सरकार के अंतर्गत हो तो उस स्थिति में क्या किया जा सकता है। केंद्र सरकार के अंतर्गत अंतर्गत कार्यरत जीवन साथी सक्षम प्राधिकारी को आवेदन कर सकता है और सक्षम प्राधिकारी उस अधिकारी को उस स्टेशन पर तैनात कर सकता है। यदि उस स्टेशन पर कोई पद न हो तो उस राज्य में तैनात कर सकता है जहां दूसरा जीवन साथी तैनात हो। यदि पत्नी एवं पत्नी एक ही विभाग में कार्यरत हों और वहां अपेक्षित स्तर का पद उपलब्ध हो तो उन्हें सामान्य जीवन जीने में 18 वर्ष तक उनके बच्चों की देखभाल के लिए उन्हें सामान्यतः एक ही तैनात एक ही साथ एक साथ ही तैनात किया जाना चाहिए। यह केंद्रीय स्टाफिंग स्कीम के अंतर्गत नियुक्त पर भी लागू नहीं होती। यहाँ केवल पति पत्नी ही सरकारी सेवा में हो, वहाँ उक्त रिक्तियाँ सरकार कर्मचारी पर सरकारी कर्मचारियों पर लागू होंगी। कभी कभी शिकायतें भी प्राप्त होती हैं, इस बारे में निर्देश दिए गए हैं कि जीवन साथी के तैनाती स्टेशन पर पद उपलब्ध होते हुए भी प्रशासनिक अधिकारी प्रशासनिक कारणों का हवाला देकर कर्मचारी को तैनात नहीं करते। ऐसे मामलों में भी संवर्ग नियंत्रक प्राधिकारी को कर्मचारी को जीवन साथी के स्टेशन पर तैनात करने का प्रयास करना चाहिए और ऐसा ना करने पर कर्मचारी विशिष्ट कारण बताए जाने चाहिए। यद्यपि मंत्रालयों एवं विभागों में आवेदनों, शिकायत नियंत्रण निवारण तंत्र के सामान्य चैनल विद्यमान है तो अनुपालन रोकने के लिए अतिरिक्त सुरक्षा उपाय यह सुनिश्चित करने के लिए किए जा सकते हैं कि अनुदेशों के पालन न करने के विरुद्ध शिकायतों एवं संबंध में निर्णय मूल रूप से लेने वाले प्राधिकारी के एक स्तर ऊपर के प्राधिकारी द्वारा लिया जाएगा, जिसे भारत सरकार संबंधित पीएसयू के मुख्य सचिव स्तर के नीचे के अधिकारी हों। इस प्रकार ये डिटेल गाइडलाइन थी जो पति पत्नी एक ही स्थान पर तैनाती करने की, यानी हस्बैंड वाइफ को एक ही स्टेशन पर तैनाती करने की जो गाइडलाइन थी, इसके मुताबिक दोनों पति पत्नी को एक ही स्टेशन पर तैनात किया जा सकता है। यदि कोई कर्मचारी एक केंद्रीय सेवा में है और दूसरा राज्य सरकार की सेवा में है तो केंद्रीय सरकार के कर्मचारी को उस राज्य में स्थानांतरित किया जा सकता है जिस राज्य में उसकी पत्नी या पति सेवारत है, वहाँ ट्रांसफ़र किया जा सकता है। और जहाँ बात करें यहाँ डिफेंस सिविलियन स्टाफ की, उनके मामले में भी यह रूल लागू होता है और इस रूल्स के, इस रूलिंग के आधार पर भी उन्हें कंपैशनेट आधार पर ट्रांसफ़र किया जा सकता है। तो इस प्रकार के जो कर्मचारियों से संबंधित, ट्रांसफ़र से संबंधित जितने भी नए नए अपडेट हैं, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट के हैं या स्टेट गवर्नमेंट के हैं, और इसके अलावा जो डिफेंस सिविलियन स्टाफ के जो ट्रांसफ़र से रूल्स ट्रांसफ़र रूल से संबंधित जितने भी अपडेट हैं हमारे चैनल पर आते रहते हैं। उनको उन, इन ताज़ा अपडेटों को जानने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक व शेयर शेयर ज़रूर करते रहें। धन्यवाद।